हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल examyatra में। तो ग्रुप डी से संबंधित एक और, और बड़ी ऑफिशियल अभी notice आई हुई है। तो चलिए जानते हैं किस जोन का notice है और किस आरआरसी के द्वारा इसको जारी किया गया है। इसमें अगर आप फर्स्ट DV लेटर में नहीं पहुंच पाते हैं तो आपको सेकंड DV लेटर का भी मौका दिया जा रहा है, उसी के बारे में यह notice है। तो चलिए जानते हैं कि जोन का notice है, उसका डेट भी जारी कर दिया गया है। आप लोग को बताना चाहते हैं क्योंकि यह आज ही के डेट में जारी किया गया है, सात तारीख के डेट में जारी किया गया है, सात मार्च के डेट में जारी किया गया है और यह ऑफिशियल notice आई हुई है। तो चलिए जानते हैं उसका एडमिट कार्ड जो पहले वाला है वहीं लगेगा कि नया उसका एडमिट कार्ड आएगा और उसके लिए कहाँ जाना होगा, सभी बातों को बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के बेल बटन को दबा दीजिए, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमें आगे वीडियो बनाने में अच्छा लगता है। तो चलिए देखते हैं किस जोन का notice है। तो यह वही notice, notice है जिसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे। नॉर्दर्न रेलवे दिल्ली वाले स्टूडेंट के लिए आरआरसी का जारी किए गए हैं। तो आगे देखिए क्या बताया है। ऑफिस ऑफ चेयरमैन, चेयरमैन के द्वारा, ऑफिस के चेयरमैन के द्वारा जारी किए गए। रेलवे रिक्रूटमेंट सेल आरआरसी के द्वारा जारी किए गए। Lajpat Nagar new Delhi 24, C N number RRC one दो हज़ार उन्नीस, notice number पाँच, यह पाँचवा notice है छः तीन दो हज़ार तेईस के regarding document verification for recruitment to various post of level one, level one post जो ग्रुप डी है उसी के लिए यह है। आगे देखिए क्या बताया जा रहा है। Railway recruitment board, board have conduct CBT from सत्रह आठ, वो बताया जा रहा है कि आप लोग का सीबीटी एग्जाम कब हुआ था, सत्रह आठ से लेकर ग्यारह दस दो हज़ार बाईस तक इसका एग्जाम हुआ था, जिसका रिजल्ट तेईस बारह दो हज़ार बाईस को पब्लिश कर दिया गया था। और इन टर्म्स ऑफ थ्री और four RRB Chandigarh notice further communication PET document verification and medical examination and publishing of panel shall be done by RRC Northern Railway. Northern Railway के द्वारा यह जारी किया गया है। आगे देखिए क्या बताया जा रहा है। Accordingly document verification, document verification जो हो रहा है शॉर्ट लिस्टेड किए गए कैंडिडेट्स is scheduled from, उसको जारी किया गया है तेरह फरवरी से लेकर पंद्रह मार्च तक at divisional railway manager office Northern Railway. Divisional railway office जो है अम्बाला, दिल्ली, फिरोजपुर, लखनऊ और मुरादाबाद, यह पांच जगह पे इन लोगों का चल रहा है। कितना तारीख से? तो तेरह फरवरी से लेकर चल रहा है और यह पंद्रह मार्च तक चलेगा, इसको बताया गया है। फिर आगे देखिए क्या बताया रहा है। इसका जो ईमेल या SMS to this effect have already been sent on the registered mail या mobile number of the candidates advising them the download e call letter. Call letter आपको मेल और एसएमएस के द्वारा भेज के डाउनलोड करा दिया गया। एट ट्रेवलिंग पास, जो पास होता है एस सी एस टी वाले कैंडिडेट के लिए, तो further details and instruction to attend document verification on the given date, जो गिवन डेट दिया गया है, time and venue venue and as mentioned in the call letter. Call letter में उसको मेंशन कर दिया गया है, बता दिया गया है, मतलब उसका होता है। आगे देखिए, इन केस एनी कैंडिडेट, अब सुनिए यही महत्वपूर्ण आज का notice है। In case any candidate could not be appear in document verification, अगर किसी कारणवश आप अगर DV में नहीं पहुंच पाते हैं, जो student on their schedule date due to, जो आपको डेट दिया गया है एट एनी रीजन, आपको कोई रीजन के द्वारा, मतलब आपको किस कारण से आप नहीं आए हैं, they are direct to report, direct report कर सकते हैं, मतलब आप लोग उसके बाद में भी रिपोर्ट कर सकते हैं। और डेट क्या दिया गया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, 16 मार्च, 15 मार्च को ख़त्म हो रहा है और 16 मार्च को रिपोर्ट करना है साढ़े आठ A M at the same venue, जो आपको सेम डेट दिया गया था, जिस डेट जैसे फरवरी में हो रहा था ना, फरवरी से लेकर 15 मार्च तक जो चल रहा है, अगर उस डेट के बीच में अगर आपका नहीं पहुंच पाते हैं किसी कारणवश, तो उसका आपको रिपोर्ट दिखाना होगा किस कारण से नहीं आया है। और आपको एक मौका दिया जाता है कि जिस हॉस्पि-, जिस हॉस्पिटल में आपको मेडिकल होने वाला है या जिस हॉस्पिटल में आपको DV होने वाला है, वहीं पे आपको रिपोर्ट करना है। किस तारीख को, तो 16 मार्च को रिपोर्ट करना है साढ़े आठ बजे, जो आपको हॉस्पिटल या जो हॉस्पिटल में मतलब जो मेडिकल होता है वहाँ पे, और पहले DV होता है, तो DV के लिए पहले 16 तारीख के डेट में आपको रिपोर्ट करना है। और कॉल लेटर कौन रहेगा, वहीं रहेगा, जो ऑलरेडी इशू कर दिया गया आपका कॉल लेटर वहीं रहेगा, उसको कोई चेंज नहीं किया जाएगा। और ब्लॉक डेट, ब्लॉक डेट जो आपको उसमें दिया गया है वह सेम रहेगा। फिर आगे देखिए क्या बताया जा रहा है, आपको हम बताते हैं। Candidates may please note the note that mainly being the call और document verification does not confer for right on them for appointment to the notified post. अगर आपको कॉल लेटर में बुलाया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो आप यह दावा नहीं कर सकते हैं कि आपका जॉब लग गया है या लग जाएगा इसी के बारे में, क्योंकि यह आरआरबी हमेशा ये notice को बताता है और जो स्टूडेंट इसमें क्वालिफाई कर जाते हैं उन लोगों का लगभग 99% हो ही जाता है, 100%। फिर आगे देखिए क्या भाई, candidates are invite regularly visit RRC Northern Railway website आपको दिया गया है फॉर द फर्दर अपडेट्स। आपको जो अगले अपडेट्स होगा जो भी होगा उसके लिए आप लोग आरआरसी का वेबसाइट को रेगुलरली देखते रहेंगे। वार्निंग दिया गया है कि any candidate typing to issue unfair और illegal means to gains appointment will be summarily disqualified, permanently debarred and charge for criminal misconduct. Warning दिया जा रहा है कि आप जो भी स्टूडेंट है सही होते हैं, अगर कोई भी गलती करते हुए पकड़े जाते हैं तो आपको निष्कासित कर दिया जाएगा और अगले रेलवे की किसी भी भर्ती में आपको शामिल करने का मौका नहीं दिया जाएगा। फिर आगे देखिए क्या यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे देखिए सात जीरो तीन तेईस आज का यहाँ पे डेट दे दिया गया, आप लोग साफ तौर पे देख सकते हैं क्योंकि आज ही के डेट में इस आरआरसी का द्वारा जारी किया गया है। तो यही यह बहुत बड़ी ऑफिशियल notice है, तो आपको यह जानना चाहिए। और आप इस डेट में अगर नहीं पहुँच पाते हैं, जो आपको यहाँ पे डेट दिया गया है तेरह फरवरी से लेकर पंद्रह मार्च तक अगर आप नहीं पहुँच पा जाते हैं, इलीगल कारण आपके पास अगर है, उसको सर्टिफिकेट वहाँ पे दिखाना होगा जो किस कारण से आपका अकाज हुआ था, नहीं आ पाए थे, आप उस डेट को नहीं पहुँच पाए थे। तो आपके लिए एक विशेष सूचना दिया जाता है कि जिस जो स्टूडेंट नहीं पहुँच पाएंगे उन लोग के लिए यह महत्वपूर्ण notice है। आप लोग इसका ध्यान रखेंगे और सेम डेट याद रखेंगे और इसी डेट पे आपको जिस जगह पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है वो आपको पहुंचना है और साढ़े आठ में वहाँ पे पहुंच के आपको रिपोर्ट करना होगा। ये इस वीडियो में इतना ही के लिए। आगे के वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद।